जैसा कि चलते चलते अब हम जब नीचे आया तो हमें ये बर्फ का धेर सा बना हुआ दिखा आप कह सकते हैं कि एक ग्लैसियर का टुगला इसके पीछे हो सकता है कोई वर्टर का सोर्स हो क्योंकि यहां रात में फ्रिजिंग पॉइंट से नीचे टेंपरेचर होता है तो यहां पर बहुत सारा बर्फ जमा हो गया है और इससे पानी भी निकल रहा है तो इसका सामने से व आप सामने से इसका एक व्यू देख सकते हैं कैसे यह एक ब्रिज सा बन गया है बर्फ का और नीचे एक होल पार्ट है अगर आप कभी इस रीजन में आए और इस ट्रेक पे आए तो इसके नीचे जाके फोटो या सेलफी किचाने का कोशिस ना करें क्योंकि यह बहुत ही ज जिंडा भी लगा हुआ है लाल निसान ताकि उधर कोई न जाये सो बी केरफुल अब आगे बढ़ते हैं नहीं देख सकते हैं आपके ट्रेल बस यही है कि आपको यही केरफुल रहना है कि कुछ जल्दिवाजी नहीं आराम से करिए कोई दिक्कत नहीं है बस हाँ अब दीमे दीमे आगे